हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 24 जून। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 24 जून 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affair के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो आए पसंद तो आप इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, जिससे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। अनअकैडमी दोस्तों लाया है आप लोग के लिए एसएससी और बैंक एग्जाम्स के लिए Scholarship Test. 26 जून को ये होना है 10 बजे सुबह में। अभी आप लोग जाइए, एनरोल कीजिए, कूपन कोड में डाल दीजिएगा MJT10। कूपन कोड डालना मत भूलना, एनरोल कर लीजिए। यहाँ पर आप बहुत ही बेस्ट तरीके से स्कॉलरशिप दे पाएंगे, अपनी ऑल इंडिया रैंक जान पाएंगे। साथ ही साथ अगर आप इसमें रैंक लाते हैं तो फिर आपको ढेरों इनाम मिलने वाले हैं, 10 लाख रुपए तक के। रैंक 1 लाने पर लैपटॉप मिलेगा, रैंक 2 पर दोस्तों मोबाइल और 3 पर आपको एयरपॉड्स और भी बहुत सारे गिफ्ट कार्ड वगैरह मिलेंगे। तो जाइए अभी एनरोल कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और 26 जून को होना है 10 बजे सुबह में, ध्यान रखिएगा डेट। चलिए अब बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की, कहीं भूल ना जाओ, कर लेते हैं क्विकली रिवीजन। एक राष्ट्र एक राशन कार्ड लागू करने वाला 36वां राज्य कौन बना? तो वो बन गया है दोस्तों असम, सबसे अंतिम राज्य बना है। असम पहला राज्य बना था जीएसटी लागू करने वाला, और जीएसटी लागू करने वाला सबसे अंतिम राज्य जम्मू कश्मीर बना था। हाल ही में कहा कि खु-, अ, खुब्सगुल झील को यूनेस्को के विश्व नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व में शामिल किया गया, तो मंगोलिया में स्थित है। लीजा स्टालकर, ये दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की पूर्व महिला क्रिकेटर थी, इनको federation of international cricketer association का महिला अध्यक्ष, पहली महिला अध्यक्ष बनाया गया है। नई दिल्ली में पहली भारत नेपाल भारत गौरव पर्यटन ट्रेन चलाई गई, यहाँ से शुरू हुई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा विमोचित पुस्तक भारतीय संविधान अनकही कहानी, इसके लेखक हैं राम बहादुर राय। अभी हाल ही में विश्वेश्वर टुडू जी जो कि राज्य मंत्री हैं दोस्तों, इन्होंने 20वें लोक मेले का उद्घाटन किया है। भारतीय महिलाओं ने अंडर 17 एशिया महिला कुश्ती चैंपियनशिप जीत लिया है। और वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल रिपोर्ट के अनुसार 2021 में वैश्विक सोने के पुनर्चक्रण में यानी कि गोल्डन, अ, ग्लोबल गोल्ड के रिसाइकलिंग में टॉप पर है देश चाइना, भारत है चौथे स्थान पर। रुचिका कंबोज ये दोस्तों बन गई हैं भारत की अगली राजदूत और अस्थायी प्रतिनिधि यूएन में, यानी संयुक्त राष्ट्र में, संयुक्त राष्ट्र में भारत की अस्थायी प्रतिनिधि होंगी रुचिका कंबोज। ये आई हैं टी एस तिरुमूर्ति जी की जगह पर। 1 जुलाई से दोस्तों सिंगल यूज्ड प्लास्टिक पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लग जाएगा इंडिया में। तो ये तो टॉप 10 Current Affair का रिवीजन था आपका कल की वीडियो से। अब बात करेंगे आज के दिन के शानदार क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, हाल ही में 23 जून को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 23 जून को दोस्तों प्रत्येक वर्ष दो महत्वपूर्ण दिवस मनाए जाते हैं, एक अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस, एक संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस, दिवस यानी यूनाइटेड नेशन का पब्लिक सर्विस डे। तो दोनों दिवस मनाया जाता है, इंटरनेशनल ओलंपिक डे और ये भी।
तो उपरोक्त दोनों यहाँ पर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। एक एक करके दोनों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले ओलंपिक डे के बारे में जानते हैं। दोस्तों तेईस जून को, तेईस जून को ओलंपिक दिवस मनाया जाता है, इसलिए क्योंकि 23 जून को अठारह सौ चौरानवे में आईओसी की इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की हुई थी स्थापना, और दो साल के बाद यानी अठारह सौ छियानवे में दोस्तों एथेंस ओलंपिक की शुरुआत हो गई, जो कि आधुनिक ओलंपिक का पहला खेल था। तो आधुनिक ओलंपिक की खेलों की शुरुआत अगर पूछा जाए तो आप बताएंगे अठारह सौ छियानवे से। कहां पर पहला खेला गया? एथेंस में खेला गया था। क्लियर है? अभी तक बत्तीस संस्करण हो गए हैं, बत्तीसवां संस्करण था टोक्यो का। तो फिलहाल इंटरनेशनल ओलंपिक डे तेईस जून को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है, यानी शुरुआत करने वाली संस्था का की स्थापना हुई थी आईओसी की। थीम है इस बार की together for a peaceful world. क्या है? Together for a peaceful world. तेईस जून अठारह सौ चौरानवे में आईओसी की स्थापना हुई। लुसाने स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। थॉमस बाक इसके अध्यक्ष हैं। इसी दिन जो दूसरा दिवस मनाया जाता है वो मनाया जाता है यूनाइटेड नेशन का पब्लिक सर्विस डे, यानी संयुक्त राष्ट्र का लोक सेवा दिवस। ये दोस्तों दुनिया भर के सभी क्षेत्रों में विकास में सार्वजनिक सेवा में जो योगदान देते हैं उनकी भूमिका को याद करते हुए दिवस मनाया जाता है, लोक सेवा दिवस, ठीक है। तो दो हज़ार दो में इसको यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली के द्वारा मान्यता मिली और दो हज़ार तीन में ये पहली बार जाकर के मनाया गया। इस बार की थीम थोड़ा सा लंबा है, इस वजह से पूछा जाने के चांस नहीं है। Building better than COVID nineteen, developing innovating innovative partnership to meet the sustainable development goals, ये है थीम। थीम इसकी मत याद करना, ओलंपिक दिवस वाली जरूर याद कर लेना। चलिए अभी तक इस महीने में कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस आए हैं आज कर लेते हैं रिवीजन। तो एक जून को विश्व दुग्ध दिवस मनाया गया यानी वर्ल्ड मिल्क डे। दो जून को तेलंगाना राज्य स्थापना दिवस, तीन जून को विश्व साइकिल दिवस, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस, छह जून को संयुक्त राष्ट्र रशियन लैंग्वेज डे, सात जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, आठ जून को विश्व महासागर दिवस, बारह जून को बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस और पंद्रह जून को ग्लोबल विंड डे, बीस जून को विश्व शरणार्थी दिवस, इक्कीस जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस और उसी दिन विश्व संगीत दिवस भी मनाया जाता है। और अब तेईस जून को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस और संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस। क्लियर है बिल्कुल। थीम भी यहाँ पर लिख रखी है मैंने, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और थीम को भी एक बार रीडिंग लगा लीजिए। अगला, हाल ही में कहाँ पर ज्योतिर्गमय उत्सव का शुभारंभ किया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों नई दिल्ली में ज्योतिर्गमय उत्सव का शुभारंभ किया गया। अब केंद्रीय जो संस्कृति मंत्री हैं जी किशन रेड्डी जी, उन्होंने इनॉग्रेट किया है। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाएंगे, culture minister G Kishan Reddy inaugurates Jyotirgamaya festival showcasing talent of unsung performers in New Delhi. देखिए ये एक प्रकार से एक ऐसा प्लेटफॉर्म था, एक ऐसा मंच प्रोवाइड किया गया ऐसे दोस्तों अनसंग परफॉर्मर्स की, जो अनसंग टैलेंट है, यानी कि जो मतलब प्रोफेशनल नहीं है अभी, जो जैसे कि कहीं आपको फुटपाथ पर गाते हुए दिख जाएंगे, जो कभी ट्रेन में गाते हुए दिख जाएंगे, स्टेशनों पर गाते हुए दिख जाएंगे रानू मंडल की तरह, ऐसे लोगों को यहाँ पर प्लेटफॉर्म दिया गया जो यहाँ पर आए और अपनी प्रतिभा को निखार सकें। तो इसमें दोस्तों रेड़ी पटरी वालों से लेकर के और भी जो खुद के जो सिंगर बनना चाहते हैं और खुद के जो मतलब इस टाइप के जो भी परफॉर्मर हैं उन सबको इसमें शामिल किया गया, मौका मिला। तो विश्व संगीत दिवस के अवसर पर ऐसा किया गया था 21 जून को, जो कि अभी मनाया गया, मैंने अभी बात को बताया। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सड़क पर प्रदर्शन से करने से लेकर ट्रेन में मनोरंजन करने वाले तक के लोग इसमें शामिल हुए। हाल ही में किस देश ने प्रवासी घरेलू कामगारों के लिए न्यूनतम आयु 21 वर्ष किया है? तो अभी हाल ही में दोस्तों श्रीलंका ने ऐसा किया है। श्रीलंका ने प्रवासी घरेलू कामगारों के लिए न्यूनतम आयु जो है 21 वर्ष कर दिया है। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाएंगे, Sri Lanka revise minimum age for migrant domestic workers. तो प्रवासी घरेलू कामगारों के लिए न्यूनतम एज लिमिट में इसने संशोधन किया हुआ है। अब देखिए एक चीज और, ये तो घरेलू सहकारी सहायकों में 21 वर्ष किए हैं, 21 वर्ष कोई नया नहीं है, बहुत सारे देश दुनिया भर के करते हैं। लेकिन कुछ देश ऐसे भी हैं जो न्यूनतम आयु 25 वर्ष किए हुए हैं, जैसे सऊदी अरब, सऊदी अरब 25 वर्ष किया है। बाकी कुछ और मिडिल ईस्ट जो दोस्तों कंट्रीज हैं उन्होंने 23 वर्ष निर्धारित किया है, यही सेम चीज़। लेकिन दुनिया भर के बाकी जो देश हैं वहाँ सब जगह 21 वर्ष ही चलता है। ठीक है, घरेलू जो सहायिका होती हैं उनके रूप में जो विदेशी रोजगार के लिए जाते हैं उनके लिए न्यूनतम एज है ये। श्रीलंका के बारे में बात करेंगे, श्रीलंका आपको पता है फाइनेंशियल क्राइसिस से जूझ रहा है। यहाँ पर मैप में आपको दिख जाएगा रनिल विक्रमसिंघे यहाँ पर न्यू प्राइम मिनिस्टर बने हैं। ये किसकी जगह पर आए हैं? महिंदा राजपक्षे की जगह पर। गोटाबाया राजपक्षे अभी भी प्रेसिडेंट हैं। श्रीलंकाई रुपया यहाँ की करेंसी है जो कि पूरी तरीके से डूब चुकी है। श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टी यहाँ की कैपिटल है। भारत ने काफ़ी मदद करी हुई है, तीन बिलियन डॉलर का एक बार मदद किया, उसके बाद फिर अभी बहुत सारे खाद्यान्न का मदद किया, दवाइयाँ, फूड वगैरह सब कुछ भेजी। इसके अलावा अभी आरबीआई ने यह भी मंजूरी दे दी है कि श्रीलंका फिलहाल के लिए कुछ समय के लिए आरबीआई की करेंसी यूज कर सकता है। यानी कि अभी के टाइम पर अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पर दोस्तों भारतीय मुद्रा चल रही है। ठीक है, यानी वो व्यापार कुछ चीज़ें लेन देन जो कर रहे हैं वो भारतीय मुद्रा में कर रहे हैं, तो एक प्रकार से ये आ, सही ही है, प्राउड मोमेंट है इंडिया के लिए। अगला, हाल ही में दक्षिण कोरिया ने किस रॉकेट के उपयोग से अपना पहला सफल उपग्रह प्रक्षेपण किया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में साउथ कोरिया ने नूरी नाम से अपना पहला जो उपग्रह था उससे एक प्रक्षेपण किया है, यानी एक सैटेलाइट की लॉन्चिंग करी हुई है। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाएंगे, South Korea hits space race milestone with latest rocket launch. Finally इसके सेकेंड अटेम्प्ट में नूरी रॉकेट जो है, नूरी रॉकेट जो है इसने दिखा दिया है दमखम, और साउथ कोरिया बन गया है दसवां देश, दुनिया का दसवां देश जो जाकर के अंतरिक्ष में सैटेलाइट दोस्तों स्टेब्लिश कर दिया है। तो दुनिया का ये दसवां देश बना है। सोचिए अभी तक केवल दस देश ही पहुंच पाए हैं और इंडिया जो है कब देखिए कभी पहुंच, कब का पहुंच गया था। इस वजह से हम लोग स्पेस टेक्नोलॉजी में काफ़ी आगे निकल गए हैं, ठीक है। चलिए तो अगला फिलहाल देखते हैं हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा और देख लीजिए। ये जो नूरी रॉकेट है इसका वजन 200 टन था, लंबाई सैंतालीस दशमलव दो मीटर की थी और ये पहला स्वदेशी रॉकेट है दक्षिण कोरिया का। तो दक्षिण कोरिया पहली बार स्वदेशी रूप से अपना सैटेलाइट और रॉकेट डिजाइन करके सैटेलाइट लॉन्च किया है। क्लियर है। चलिए अब साउथ कोरिया आया है। वर्ल्ड मैप में आपको दिखाता हूँ साउथ कोरिया है कहाँ पर, जिससे आप पहचान सको और आपको इसके बारे में थोड़ा सा और जानकारी मिल सके। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे वर्ल्ड मैप में अपना प्यारा देश भारत। यहाँ से आपको आना है चाइना की तरफ। चाइना से और थोड़ा सा आओगे आप तो इधर मिल जाएगा आपको साउथ कोरिया। यहाँ पर साउथ कोरिया जो है बगल में आपको जापान दिखेगा और ऊपर जो है ये नॉर्थ कोरिया दिखेगा। देखिए ये है नॉर्थ कोरिया, नीचे साउथ कोरिया। अब ये जो है इसकी कैपिटल है सियोल। यहाँ पर जो बॉर्डर लाइन है दोस्तों ना, इसी से ऐसे ही गुजरती है थर्टी एट्थ पैरेलल। पूछा जाता है आपसे कि नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को कौन सी लाइन अलग करती है, कौन सी रेखा, तो आप बताएंगे थर्टी एट्थ पैरेलल। कौन सी? थर्टी एट्थ पैरेलल, जो कि आगे जाकर जापान को बीचों बीच से काटती है। तो फिलहाल ये नॉर्थ कोरिया है और ये है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया की अभी दोस्तों नए प्रेसिडेंट बने हैं, कौन? यूं सुक योल। मैंने आपको बताया था इनका नाम आपको याद रखना, यूं सुक योल, क्योंकि अभी ये नाटो में भी गए थे, नाटो में भी हिस्सा लिए थे और नाटो में साउथ कोरिया हिस्सा लिया था। वहाँ के साइबर सिक्योरिटी को लेकर के एक बहुत बड़ा एक्सरसाइज हुआ था साइबर सिक्योरिटी को लेकर के। नाम क्या था? लॉक्ड शील्ड। कहाँ पर हुआ? एस्टोनिया में। तो उसमें साउथ कोरिया शामिल हुआ था। उस टाइम ही मैंने आपको बताया था कि साउथ कोरिया बन गया पहला एशियाई देश जो नाटो के किसी एक्सरसाइज में हिस्सा ले रहा है। वैसे भी नाटो की एक मीटिंग हुई, उसमें जापान के जो पीएम हैं ये भी गए थे शामिल होने। तो फिलहाल अब जापान भी, जापान के पहले वो प्राइम मिनिस्टर वो बन गए हैं, जापान भी एशियन कंट्री है, लेकिन साउथ कोरिया पहला देश बना एक किसी एक्सरसाइज में नाटो के हिस्सा लेने वाला। क्लियर है। और यहाँ की मुद्रा जो होती है वो वॉन होती है, ये भी आप याद रखेंगे। चलिए तो अब बात करेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कोर्सेरा ग्लोबल स्किल रिपोर्ट 2022 में भारत किस स्थान पर है? तो भारत इसमें दोस्तों पहुंच गया है अड़सठवें स्थान पर। अभी कोर्सेरा ने ग्लोबल स्किल रिपोर्ट यानी कि वैश्विक कौशल रिपोर्ट जारी की है, इसमें भारत अड़सठवें स्थान पर है दुनिया भर के कौशल के मामले में। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाएंगे, India lags in skill proficiency in data science, Coursera global skill report 2022। तो चार स्पोर्ट जो स्पॉट जो है वो स्लिप किया है, यानी पहले देखिए चौंसठ स्थान पर था, इस बार अड़सठवें स्थान पर पहुंच गया है इंडिया। चार स्थान जो है ये नीचे हुआ है। अब इसमें तो ये तो वैश्विक रिपोर्ट थी, अगर एशिया में बात किया जाए तो एशिया में भारत है उन्नीसवें स्थान पर, यहाँ भी बहुत पुअर परफॉर्मेंस है।
अगर ओवरऑल बात करें तो स्विट्जरलैंड एक बार फिर से लगातार दूसरे वर्ष सबसे ज़्यादा कुशल शिक्षार्थी यहाँ पर पाए गए और सबसे टॉप पर ये रहा। सेकंड पर डेनमार्क, फिर इंडोनेशिया, फिर बेल्जियम रहा। ओके, अगला देखते हैं। हाल ही में विश्व बैंक ने किस राज्य में वर्षा आधारित खेती को बढ़ावा देने के लिए परियोजना को मंजूरी दी? तो विश्व बैंक ने दोस्तों अभी हाल ही में उत्तराखंड में वर्षा आधारित खेती को बढ़ावा देने के लिए परियोजना को मंजूरी दी है। यहाँ पर आप इमेज के माध्यम से देख पाएंगे वर्षा आधारित जो खेती होती है किस टाइप से होती है, पहाड़ी इलाकों में जो खेती है वो किस टाइप से होती है। तो यहाँ पर एक प्रकार से वाटर शेड विभाग के द्वारा उत्तराखंड में दोस्तों Uttarakhand climate responsive rain fed farming project लागू किया जाएगा। इसके लिए उत्तराखंड सरकार ने विश्व बैंक से मदद मांगी थी और इस मदद को मिल गई है मंजूरी। इस मदद के तहत क्या होगा, उत्तराखंड के पहाड़ी क्षेत्रों में वर्षा आधारित खेती को एक नए रूप में, एक नए टेक्नोलॉजी का यूज करके वर्षा आधारित खेती की जाएगी। तो एक हजार करोड़ रुपए की परियोजना थी, विश्व बैंक से मदद मांगी गई, विश्व बैंक के पास प्रस्ताव रखा गया और विश्व बैंक ने अब मंजूरी दे दी है। ठीक है, तो अब इस फंडिंग से, वर्ल्ड बैंक की इस फंडिंग से ग्रीन हाउस उत्सर्जन को कम किया जा सकेगा और वहां पर फार्मिंग की जा सकेगी। क्लियर है? उत्तराखंड ने ऐसा किया है तो उत्तराखंड के बारे में देख लो। उत्तराखंड अगर आप देखोगे मैप में तो यहाँ पर है उत्तराखंड दोस्तों। 9 नवंबर को सन 2000 को ये अलग हुआ था उत्तर प्रदेश से 13 जिलों के साथ। उत्तर प्रदेश से तेरह, तेरह जिले काट करके बनाए गए उत्तराखंड। उत्तराखंड का पहले नाम था उत्तरांचल, आगे चल करके 2007 में इसका नाम पड़ा उत्तराखंड। ये भी पूछा जा सकता है। Winter capital Dehradun, summer capital Gairsain. यहाँ कर, यहाँ के CM Pushkar Singh Dhami BJP party से चुनाव हुआ, दोबारा जीत करके आए। लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह गवर्नर हैं, मुख्य न्यायाधीश संजय कुमार मिश्रा जी। अ, वैसे तो संजय कुमार मिश्रा जी शायद आई थिंक चेंज हो चुके हैं। देखिए चीफ जस्टिस पर मैं वीडियो जल्दी ही लाना हुआ, लाने वाला हूँ क्योंकि कई सारे चेंजेस देखने को मिले हैं, तो अभी चीफ जस्टिस मत याद करना, ठीक है ना। चलिए, तो फिलहाल तेरह जिले हैं यहाँ पर, विधानसभा की सीटें हैं सत्तर, लोकसभा में पाँच और राज्यसभा में तीन सीटें जाते हैं यहाँ से। जितने भी ताल हैं सब यही हैं, तीन ताल को आपको छोड़ देना है, सूरज ताल, चंद्र ताल और भोज ताल। बाकी जितने ताल सारे झील कहाँ पर, उत्तराखंड में। माना नीति लिपुलेख, ये तीन दर्रा आप याद रखेंगे। अगला, हाल ही में कहाँ पर दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील मिली है? तो दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील दोस्तों मिली है कंबोडिया में। कंबोडिया में कंबोडिया में दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील मिली है। अब देखिए कंबोडिया जो है ना, अभी मैं आपको मैप में दिखाऊंगा ही, यहाँ पर अभी world largest fresh water fish मिली है और जिसने पुरानी वाली जो मछली का है रिकॉर्ड तोड़ दिया है। पुरानी वाली मछली थाईलैंड में मिली थी मेकोंग नाम की। अब यहाँ पर कंबोडिया में मेकोंग नाम से ही एक झील है, सॉरी नदी है, और उस नदी में ये मिली है। ध्यान रखिएगा, वो वाली मछली का नाम मेकोंग था, यहाँ पर नदी का नाम मेकोंग है। तो कंबोडिया के मेकोंग नदी में 300 किलोग्राम की ये स्टिंग रे पाई गई है, नाम इसका है स्टिंग रे एक्चुअली में, ठीक है। तो इस मछली का नाम है स्टिंग रे। तो हालांकि वहाँ के लोकल और रीजनल लोग इसको कुछ और नाम से बताते हैं, वहाँ पर, वहाँ पर लोग इसे दोस्तों बोरामी कहा जाता है कंबोडिया में। बोरामी का मतलब होता है पूर्णिमा।
तो चाहे बोरामी कहो आप, चाहे स्टिंगरे कहो, तो वर्ल्ड ग्लोबली जो नाम एक्सेप्टेड है वो स्टिंगरे है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। तो 300 किलोग्राम की है अब तक की ताजे पानी या कहें मीठे पानी या कहें फ्रेश वाटर की, फ्रेश वाटर की सबसे बड़ी ये मछली है। 3.98 मीटर लंबी, 2.2 मीटर चौड़ी है ये। तो इसने 2005 में जो खोजी गई थी थाईलैंड में, जो मिली थी दो सौ तिरानवे किलोमीटर की मेकोंग नाम की कैटफिश, उसका रिकॉर्ड तोड़ दिया है। क्लियर। कंबोडिया आया है। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ वर्ल्ड मैप में कंबोडिया कहाँ है। तो देखेंगे आप सबसे पहले तो ये है अपना प्यारा भारत। यहाँ से आप आएंगे इस साइड में तो यहाँ पर आपको म्यांमार दिखेगा, फिर थाईलैंड दिखेगा और यहीं पर पास में दिख जाएगा कंबोडिया। तो यहीं कंबोडिया में दोस्तों ये मछली पाई गई। अच्छा, कंबोडिया में दोस्तों एक मंदिर है, अंकोर वाट मंदिर, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर है, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। हालांकि राम मंदिर बन जाएगा तो इसका रिकॉर्ड टूट जाएगा। कंबोडिया, यहाँ पर आप देख पाएंगे कंबोडिया की कैपिटल क्या होती है। कंबोडिया की दोस्तों कैपिटल होती है खमेर। क्या होती है? खमेर। खमेर होती है यहाँ की कैपिटल। और यहाँ के करंट टाइम पर प्रधानमंत्री कौन है? वो है हुनसुन। कौन है? हुनसुन। और यहाँ की करेंसी होती है रील। क्या होती है? रील। यहाँ पर पीपीटी में लिखा हुआ है, ये सारी चीजें आप देख पाओगे, ठीक है। तो हुनसेन यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, मुद्रा यहाँ की रील होती है और खमेर जो होती है यहाँ की राजधानी होती है। अगला क्वेश्चन, अच्छा group d का त्रिनेत्र बैच आया है, ज्वाइन कर लो अगर नहीं ज्वाइन किए हो तो। त्रिनेत्र मतलब तीन सब्जेक्ट पर अपनी नेत्र रहेगी, निगाह रहेगी, जीएस, साइंस और Current Affairs. तीन सब्जेक्ट आपके बहुत ही बेहतरीन ढंग से तैयार करवाए जा रहे हैं। मात्र 399 में आप इसे ज्वाइन कर सकते हो। बहुत सारे बच्चे इसको ज्वाइन कर चुके हैं ऑलरेडी और क्लासेस लगातार चल रही हैं, साइंस की क्लासेस लगातार चल रही हैं और वीडियोज आ रहे हैं। और इस पर मैं आपको एक नई सीरीज स्टार्ट करके देने वाला हूं, group D special current affair का, तो वो भी लाइव होगी डेली, इसी पर एक्सक्लूसिवली मिलेगी आपको और कहीं नहीं मिलेगा, यूट्यूब पर इसको नहीं मिलेगा, यूट्यूब पर दूसरी सीरीज स्टार्ट होगी, ठीक है। आज शाम से हमारी भी क्लासेज स्टार्ट होंगी, तो आप लोग शाम को लाइव आना भी मत भूला कीजिए, ठीक है। तो फिलहाल एनटीपीसी में आपने देखा इतना ज़बरदस्त रिस्पॉन्स रहा अपने कोर्स का, अपने बैच का, और उसके बाद अब group d exam का लॉन्च किया गया है जीएस स्पेशल बैच, और इसमें भी तहलका मचाने आ गए हैं। ज्वाइन करना है जल्दी से, फटाफट से, आपको देर नहीं करना है, क्योंकि देर करोगे तो एक एक दिन आपका भारी पड़ रहा है, बीत रहा है, तो देर मत करो, जल्दी से बैच ज्वाइन करो एमजेटी ऐप पर जा करके। अगला क्वेश्चन, हाल ही में एनएसआईसी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन नियुक्त किए गए? तो वो नियुक्त किए गए दोस्तों पी उदय कुमार। कौन? पी उदय कुमार एनएसआईसी के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। यहाँ पर भी आप आर्टिकल देख पाएंगे, P Uday Kumar assume office as chairman cum managing director NSIC. NSIC का मतलब क्या होता है? राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम, यानी नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन, ठीक है। तो इसके ये नए बन गए हैं CMD, chairman and managing director. NSIC जो होता है ये पूरे देश भर में जो माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, या कहेंगे एमएसएमई सेक्टर जो होता है, उनका जो व्यवसाय व्यवसाय होता है उनको समर्थन देने के लिए, उनको प्रोत्साहित करने के लिए और एमएसएमई सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए काम करता है, ठीक है, एनएसआईसी जो है, ठीक है। तो इसे हम लोग राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम के नाम से जानते हैं। ये एक सरकारी संगठन है, I S O nine thousand one is to two thousand fifteen के द्वारा ये सर्टिफाइड भी है। तो इसके बन गए हैं नए सीएमडी पी उदय कुमार। अगला है, हाल ही में किसके द्वारा जी सैट ट्वेंटी फोर सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया? तो दोस्तों अभी हाल ही में इसरो के द्वारा जी सैट ट्वेंटी फोर सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया है। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाएंगे, India's latest communication satellite G sat twenty four successfully launched. तो ये 23 जून को, देखिए 23 जून को लॉन्च किया गया जी सैट ट्वेंटी फोर। ये लेटेस्ट कम्युनिकेशन सैटेलाइट है दोस्तों, और ये डीटीएच सर्विसेज के लिए है। डीटीएच सर्विसेज आप जानते हो ना, डायरेक्ट टू होम, जो आप घर में टीवी वगैरह देखते हो, तो डीटीएच सर्विसेज के लिए ये लॉन्च किया गया है। बेसिकली टाटा प्ले के द्वारा लॉन्च किया गया है, यानी टाटा प्ले को, अ, उसके काम के लिए, उसके यूजेस के लिए इसरो ने इसे लॉन्च किया है। एक चीज़ और याद रखिएगा, ये दोस्तों N I, N S I L के द्वारा, यानी न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के द्वारा डिजाइन किया गया है। न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड ये इसरो का ही एक, समझ लो इसी की एक सब यूनिट है। तो ये बेसिकली काम करती है डिमांड ड्रिवन, यानी कि जैसे आपको सैटेलाइट चाहिए उस हिसाब से आप बनवा सकते हो इस पर कॉमर्शियली पे करके। तो एक यहाँ पर बड़ी बात निकल कर के आती है कि ये एन एस आई एल की पहली डिमांड ड्रिवन संचार, अ, सैटेलाइट या कहें कम्युनिकेशन सैटेलाइट थी। तो टाटा प्ले ने डिमांड करी, टाटा प्ले ने जो भी चीज़ें बताई उस हिसाब से ये सैटेलाइट लॉन्च किया गया। तो टाटा प्ले की ये सैटेलाइट एक प्रकार से हम लोग कहेंगे टाटा प्ले के लिए लॉन्च किया गया है। कहाँ से? एरियन फाइव रॉकेट से, जो कि इसरो के द्वारा, अ, बनाया गया था, मतलब एशियन फाइव, एरियन फाइव रॉकेट, और फ्रेंच गुयाना के कोरो से भूस्थिर उपग्रह में यानी कि जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में ये लॉन्च किया गया है। क्लियर इतना? एक चीज़ और, इसरो के लिए ये अच्छी न्यूज़ है। अब देखिए, जब इसरो ने कॉमर्शियली सैटेलाइट लॉन्च करना शुरू कर दिया है, ऑब्वियस सी बात है अब इसकी अर्निंग बढ़ेगी। इसको जो अपने आगामी मिशन है उसके लिए रेवेन्यू सोर्स मिल गया। नेक्स्ट मिशन इसरो के तीन लगे हुए हैं। एक तो दोस्तों गगनयान, जिसमें अंतरिक्ष में व्यक्तियों को भेजेगा। एक है, अ, चंद्रयान, जिसमें चंद्रमा पर व्यक्तियों को भेजेगा। एक है दोस्तों समुद्रयान, सॉरी चंद्रयान में अभी व्यक्तियों को नहीं भेजा जाएगा, रोवर को भेजा जाएगा। एक है समुद्रयान, जहां पर व्यक्तियों को समुद्र के अंदर भेजा जाएगा। तो ये तीन इसरो के आगामी मिशन है, इसको आपको याद रखना। एक है आदित्य एल वन, तो जिसमें सूर्य की कोरोना की जांच के उसके बारे में पता लगाने के लिए इसरो सैटेलाइट लॉन्च करेगा अपना। तो ये चार आगामी मिशन है इसरो के, इसको आपको याद रखना है। अभी समुद्रयान दोस्तों एनटीपीसी एग्जाम में पूछा गया था। और भाई ये सारे चीज़ें अगर मैं सभी सेट अगर उठा करके देखूं एनटीपीसी का, तो ये सारे के सारे जो चार आगामी मिशन हैं यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछे गए होंगे और इस सबके बारे में मैंने आपको बताया हुआ था। चलिए अगला, अगला इसरो के बारे में बेसिक चीज़ें तो आप जानते ही हो। अ, एस सोमनाथ जी इसके अध्यक्ष हैं, बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है और 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापना हुई थी। अगला, हाल ही में किस बैंक ने S I B T F online EXIM trade portal launch किया? तो इसे लॉन्च किया है साउथ इंडियन बैंक ने। साउथ इंडियन बैंक ने दोस्तों बेसिकली जो एग्जिम ट्रेड होता है ना, एग्जिम ट्रेड बोले तो export and import bank of India, EXIM जो होता है इसका मतलब हुआ एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट बैंक, ठीक है। तो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट जो होता है बेसिकली बात कर रहे हैं हम लोग विदेशों में, विदेशी इंपोर्ट और विदेशी एक्सपोर्ट की। तो उसके लिए साउथ इंडियन बैंक ने एक S I B T F online नाम से एक सिस्टम शुरू किया है, एक पोर्टल शुरू किया है, ठीक है। तो ये विदेशी जो होगा व्यापार, उसमें पेमेंट के लिए एक सिस्टम होगा, एक प्लेटफॉर्म होगा। साउथ इंडियन बैंक के द्वारा ये शुरू किया गया है और ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। साउथ इंडियन बैंक की स्थापना 1929 को हुई थी। मुख्यालय इसका त्रिशूर में है, केरल में, और अध्यक्ष हैं मुरली रामकृष्णन। क्लियर है? तो ये तो थे दोस्तों आज के दिन के top ten current affair. I hope आपने 20 से 22 मिनट में बहुत ही अच्छे से इसको तैयार कर लिया और आपको अच्छे से समझ में आ गया सारा का सारा Current Affairs. अब आपको रिवीजन कर लेना है क्विज वगैरह सॉल्व करके, जा करके एमजेटी पर क्विज सॉल्व कर लेना, पीडीएफ मिलेगी, पीडीएफ डाउनलोड करके रीडिंग लगा लेना, बिल्कुल याद हो जाएगा। आंसर बात करेंगे लास्ट डे के क्वेश्चंस की, तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर योग विकास और संवर्धन के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार दो संस्थाओं को मिला, the divine life of society और उत्तराखंड और ब्रिटिश व्हील ऑफ योग को, ठीक है। तो उपरोक्त दोनों ऑप्शन यहाँ पर सही रहेंगे। Ookla speed test global index में पहले पर नॉर्वे है, क्लियर है। भारत कहाँ पर है? 115वें स्थान पर है। आज आपके लिए क्या क्वेश्चन है? आज आपके लिए है भारतीय महिला कुश्ती टीम अंडर 17 जो आयोजन हुआ विश्व कुश्ती चैंपियनशिप, उसमें गोल्ड मेडल कितने जीते हैं इंडियन टीम की विमेंस ने? रुचिका कंबोज वर्तमान में किस देश में भारत की राजदूत हैं? ठीक है, दोनों के बारे में आपको जो भी पता हो डिटेल में जरूर आंसर करना। इसकी क्विज आपको एमजेटी ऐप पर मिलेगी, गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो, वहीं पर आपको सारे पेड बैच वगैरह सब कुछ मिलने वाले हैं बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से। टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लो, यहाँ पर पीडीएफ भी मिलेगी, क्विज भी मिलेगा और लेटेस्ट अपडेट की जानकारी मिलेगी। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।